Advertiser verification for Google Ads. दोस्तों, ये एक नई कंडीशन जो Google Ads ने रखी है सभी एडवर्टाइजर्स के लिए। हो सकता है आपको भी नोटिफिकेशन आ गया हो कि आपको नेक्स्ट थर्टी डेज के अंदर अपना advertiser verification कंप्लीट करना है। इस video में हम जानेंगे कि advertiser verification कैसे करना है Google Ads पे, और साथ ही हम जानेंगे कि इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, क्यों ये ज़रूरी है और इसके हमें क्या फ़ायदे हैं और गूगल इसे क्यों करवा रहा है आपसे। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। Advertiser verification for Google Ads. दोस्तों, आप अपने Google Ads के डैशबोर्ड में आने के बाद ऊपर टूल्स एंड सेटिंग्स की बटन दबाएंगे। यहाँ पे आप बिलिंग वाले कॉलम में सबसे नीचे वाली बटन पे जाएंगे, advertiser verification पे क्लिक करेंगे। आपको इस तरीके से एक बॉक्स मिलेगा जहाँ पे आपका स्टेटस बताया जा रहा होगा। जैसे इसमें पहले वाले पे अटेम्प्ट किया जा चुका है, दूसरा वाला इनकम्प्लीट है, आपके में दोनों में गेट स्टार्टेड लिखा आ रहा होगा। सबसे पहले tell us about your business वाले पे हम क्लिक करेंगे, इसको रिस्टार्ट करेंगे, आप गेट स्टार्ट कर सकते हैं। पहला सवाल आपसे पूछा जाता है, is your organisation and advertising agency. मुझे उम्मीद है कि आप मेरा video देख रहे हैं, इसका मतलब आप एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी नहीं हैं, आप एक इंडिविजुअल हैं, तो आप यहाँ पे नो सेलेक्ट करेंगे। दूसरा ऑप्शन आपसे पूछा जाएगा, who pays for your ads. तो ये सवाल के कहने का मतलब ये है कि क्या आप डायरेक्ट ही Google Ads में पेमेंट करते हैं, जो कि ऑब्वियसली आप करते होंगे अगर आप एजेंसी हैं, या हो सकता है आप एक ऐसे क्लाइंट है किसी एजेंसी के जो आप अपनी एजेंसी को पैसा देते हो और एजेंसी Google Ads को पैसा देती है। उस केस में शायद ये verification वाला काम आपकी Google Ads एजेंसी करेगी, तो don't worry. आप यहाँ पे लिखेंगे yes we pay Google Ads directly, हम Google Ads को डायरेक्ट पैसा देते हैं। उसके बाद आप यहाँ सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद आप इस तरीके के पेज पे पहुंच जाएंगे जहां add your organisation registration document के बारे में लिखा रहेगा, और ये आपसे बीच में इस तरीके की अपने ऑर्गेनाइजेशन का नाम और एड्रेस के बारे में भी पूछ सकता है। अगर आपने नहीं डाला होगा तो पूरा लॉन्ग पेज खुलेगा जिसमें आप अपने ऑर्गेनाइजेशन का एड्रेस डालेंगे, और अगर आप डाल चुके हैं तो उसको बाद में आप यहाँ एडिट की बटन दबा के एडिट भी कर सकते हैं। ये सब करने के बाद आपको यहाँ नीचे ऑप्शन आएगा कि आप अपना जीएसटी डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। आपके जीएसटी डॉक्यूमेंट की जो आपके पास पीडीएफ फाइल होगी उसे आप यहाँ पे अपलोड की बटन दबा के अपलोड कर देंगे, और अपलोड करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट की बटन दबाएंगे। दोस्तों, सबमिट करने के एक दो दिन बाद आपको अपने जीमेल पे भी एक मेल आ जाएगा जिसमें ये बताया जाएगा कि आपका Google Ads अकाउंट वेरीफाई हो गया है, और आप अपने एडवर्टाइजर सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पे भी आपको इस तरीके से तीन चीज़ों के आगे टिक लगा हुआ मिलेगा, tell us about your business, verify your identity, verify your business operation. Verify your identity में आपको अपना पैन कार्ड अपलोड करना है, और साथ ही ये आपको बताएगा your verified disclosure, यानी कि कौन-कौन सी चीज़ें ये लोगों के सामने पब्लिक करेगा आपकी, तो उसमें आपका नाम, आपकी लोकेशन और इसके अलावा भी कुछ चीज़ें पब्लिक करता है, वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम समझते हैं कि गूगल आपसे ऐसा क्यों करवा रहा है। गूगल आपसे ऐसा इसलिए करवा रहा है ताकि वो एड इकोसिस्टम में, एडवर्टाइजिंग इकोसिस्टम में ट्रांसपेरेंसी रख सके, जैसा कि फेसबुक रखता है। साथ ही वो लोगों को बता सके कि इस एड के पीछे कौन सा एडवर्टाइजर या कौन सा बिजनेस है, बिजनेस इन्फॉर्मेशन आपकी पब्लिक हो जाएगी। और साथ ही साथ आपने जो भी क्रिएटिव्स चलाए हैं, जो भी एड इमेजेस या टेक्स्ट एड चलाए हैं, वो भी आपके पब्लिक हो जाएंगे। कोई भी किसी भी डेट के हिसाब से आपके क्रिएटिव्स और एड्स देख सकता है। और इसी बात का फायदा आप भी उठा सकते हैं दूसरे अच्छे एडवर्टाइजर के एड्स को देख के, उनसे इंस्पिरेशन लेके या उनके उनसे आइडिया लेके। तो चलिए देखते हैं हम दूसरों के क्रिएटिव्स कैसे देख सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया हबस्पॉट अल्टरनेटिव, आप यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले आपको ऐड दिख रहा है। अगर आप ऐड के बाजू में यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरीके से आपका मायर सेंटर का बॉक्स खुल जाता है। इसमें आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आप देख सकते हैं ये एडवर्टाइज़र कौन है। एडवर्टाइज़र का नाम एंगेज बे है, लोकेशन यूनाइटेड स्टेट्स है। अब हम देखना चाहते हैं कि इसी के द्वारा और चलाए हुए एड्स, तो सी मोर एड्स की जो बटन आ रही है इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस तरीके से ऊपर वाला ब्लॉक आ रहा है जिसमें कुछ फिल्टर्स लगे हैं, जैसे कि टाइम का फिल्टर है, लोकेशन है और फॉर्मेट्स हैं। आप इसमें टाइम के फिल्टर में ऐसे जाके डेट के हिसाब से देख सकते हैं कौन सी डेट पे कौन सा ऐड चला होगा। आप लोकेशन वाले फिल्टर में जाके देख सकते हैं कौन सी कंट्री में चला होगा ऐड, और आप ऑल फॉर्मेट वाले फिल्टर में जाके चूज़ कर सकते हैं कि इमेज ऐड देखना है, टेक्स्ट ऐड देखना है या वीडियो ऐड देखना है। फॉर एग्जांपल मैं इस एडवर्टाइज़र का टेक्स्ट ऐड देखना चाहता हूं जो कि इंडिया में चला हो, जो कि लास्ट थर्टी डेज़ में चला हो, तो मैं इसको लास्ट थर्टी डेज़ यहाँ पे करके इस तरीके से इधर ओके कर देता हूँ। अब आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि इस कंपनी ने जो भी टेक्स्ट ऐड चलाया है उसमें से क्या-क्या लाइन डिस्प्ले हुई है वो सभी टेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी तरीके से आप फॉर्मेट चेंज करके इमेज एड्स भी देख सकते हैं। अगर इनने कोई भी इमेज ऐड चलाया तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये लोड हो रहा है अभी, ये देखिए world's number one affordable all in one C R M. इस तरीके से इनके इमेज एड्स चल रहे हैं। आप चाहे तो यहाँ पे वीडियो एड्स भी देख सकते हैं, जैसे कि इनने कोई वीडियो ऐड नहीं चलाया तो यहाँ पे ज़ीरो डिस्प्ले हो रहा है। दोस्तों इस तरीके से आप गूगल Advertiser Verification का फ़ायदा खुद के लिए भी उठा सकते हैं, दूसरे के एड्स देख सकते हैं, इंस्पिरेशन ले सकते हैं, आइडिया ले सकते हैं खुद को कैसा ऐड बनाना है, और दूसरे भी आपके एड्स देख सकते हैं। इस बात का भी आपको ध्यान रखना होगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको इसमें कोई भी क्वेरी या दिक्कत है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको कोई कंसल्टेंसी या Google Ads से रिलेटेड सर्विसेज चाहिए तो आप नीचे दिए गए स्क्रीन के नंबर पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे ओनली। इसी के साथ दोस्तों मेरे Digital Marketing course की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।